हेलो दोस्तों, मैं सबिता GREEN GARDEN GUJARAT से। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ में एक बहुत ही खूबसूरत इंडोर आउटडोर आप जो भी बोल सकते हैं ऐसे प्लांट के की इन्फॉर्मेशन शेयर करने वाली हूँ, जो देखने में भी बहुत खूबसूरत है और हमारे शरीर के लिए भी बहुत लाभकारी है। उसको हर किसी को अपने घर में एक प्लांट ज़रूर लगाना चाहिए। बहुत ही अच्छा एयर प्यूरीफाइंग प्लांट है और उसके बेनिफिट्स बहुत अच्छे हैं और उसको जो है आप छोटे से छोटे गमले में, हैंगिंग में कहीं भी आप लगा सकते हैं। उसके पहले आप देख सकते हैं गार्डन में खिल रहे खूबसूरत रंग बिरंगे फूलों की सुंदरता, जो इस टाइम पर बारिश में जो है सबके गार्डन में इसी तरीके से छटा बिखेरे हुए हैं। तो आज मैं आपके साथ में जो प्लांट शेयर कर रही हूँ उसी में के बहुत सारे एयर प्यूरीफायर हवा को शुद्ध करने वाले प्लांट होते हैं। जैसे कि मैं ये प्लांट शेयर कर रही हूँ syngonium. syngonium की वैरायटी की सबसे पहले बात करूँ तो ये जो है थोड़ी सी लॉन्ग वैरायटी है। इसमें एक ड्वार्फ वैरायटी मतलब बौनी प्रजाति की वैरायटी आती है, जिसकी पत्तियाँ जो है छोटी-छोटी होती हैं। कलर की बात करूँ तो कलर जो है इसमें कई सारे कलर्स आते हैं। इसका पिंक कलर जो है बहुत ही खूबसूरत लगता है। मैं भी उसको ऐड करूँगी जब मुझे थोड़े से रीजनेबल प्राइस में कहीं मिल जाएगा या कटिंग से कहीं मिल जाएगा, क्योंकि plants की संख्या बढ़ती ही जाती है। बारिश में कटिंग से लगा लगा कर बहुत सारे plants बन जाते हैं। तो ये एक बहुत ही हवा को शुद्ध करने वाला प्लांट है। इसकी मैं बात करने वाली हूँ कि इसको आउटडोर या इंडोर कहाँ रखना चाहिए, बारिश में इसकी केयर किस तरीके से करनी चाहिए। तो फ्रेंड्स, इसको जो है मैं जो है सेमी इंडोर रखती हूँ, ना ही आउटडोर रखती हूँ ना ही इंडोर रखती हूँ। अगर आपके पास में ये प्लांट है तो आप इसको जो है ऐसी जगह पर रखिए जिससे कि बारिश के फुहार भरे जो छींटे होते हैं इस पर आते रहें। इससे जो है प्लांट जो है बहुत ही अच्छा हेल्दी रहेगा और इससे आप इस टाइम पर बारिश के टाइम पर बहुत सारे प्लांट बना सकते हैं। एक प्लांट अगर आप इसका सेल कर लेते, परचेस कर दे, कर लेते हैं सॉरी, तो आप इससे जो है बहुत सारे प्लांट बना सकते हैं। इस तरीके से रूट्स निकली होती हैं जैसे कि हमारे मनी प्लांट में निकलती हैं उसी तरीके से। तो उसको जो है आप लगा लें, छोटी सी छोटी कटिंग भी लग जाती है। जब भी आप इसकी कटिंग लगाएं तो एक तीन चार कटिंग एक साथ लगाएं, जिससे कि प्लांट थोड़ा सा बुशी रूप में तैयार हो। दूसरी बात पॉट का साइज़, तो पॉट का साइज़ जो है आप कोई भी रख सकते हैं। इंडोर टेबल टॉप पे रखना है, डाइनिंग टेबल पे रखना है तो उस हिसाब से आप सिरेमिक पॉट में लगा सकते हैं या कॉफ़ी मग में लगा सकते हैं, जैसे भी आपको ठीक लगे। आप इसको पानी में भी लगा सकते हैं, पानी में भी इसकी ग्रोथ बहुत अच्छे से होती है। ये बहुत ही खूबसूरत प्लांट होता है और हमारे दैनिक जीवन में जब हमारे पास में टाइम की कमी होती है तो हमको ऐसे प्लांट लगाने चाहिए जो कि हमारे घर के वातावरण को शुद्ध करते हैं और बहुत ही हार्डी होते हैं, जिनकी कोई मेंटेनेंस नहीं होती। इनको किसी प्रकार की खाद वगैरह की विशेष ज़रूरत नहीं होती है। मैं इसमें किसी भी प्रकार की कोई खाद नहीं डालती हूँ। जब मैंने स्टैंड पर रखा था तो दिखाया था, अब मैंने इसको थोड़ा सा हटा कर रख दिया है। ऊपर से मैं इसको दिखा रही हूँ कि किस तरीके से ये दिखता है।
छोटे से पॉट में लगा है, पाँच इंच के पॉट में, और जब से मैं इसको लेकर आई हूँ मैंने इसकी रिपोर्टिंग नहीं की है। और एक कटिंग लगाई थी मैंने गर्मियों में, वो कटिंग आपको दिखा रही हूँ। मैंने ऐसे ही रेंडमली जो है ऐसे ही लगा दी थी। तो इस तरीके से कटिंग अगर आप लगाएंगे तो बहुत अच्छे से आपके प्लांट जो है चल जाएंगे। तो इसको आप बेझिझक लगाइए और बारिश में भी आप रख देंगे तो ये प्लांट जो है आपका ख़राब नहीं है और, और भी ज़्यादा घना हो जाएगा, जिसको बोलते हैं बुशी हो जाएगा। पत्तियों के पैटर्न की बात करूं तो बहुत सारे शेप में आपको मिलते हैं। नर्सरी में आप जाएंगे तो आपको तीस चालीस रुपये से स्टार्टिंग होती है नॉर्मल वैरायटी की, और अगर आप ड्वार्फ वैरायटी के लेंगे तो थोड़े से कॉस्टली मिलेंगे। आपके पास कहीं भी आपको मिलता हो तो कटिंग से आप लगा लें, बहुत अच्छे से प्लांट जो है आपके रेडी हो जाएंगे। इस टाइम पर आप जितनी भी कटिंग लगाएंगे, indoor plant आउटडोर प्लांट, बहुत अच्छे से आपकी कटिंग रेडी हो जाएंगी। तो बेझिझक जब भी कटिंग आप लगाएं तो ये सोच कर लगाएं कि ये कटिंग मेरी लग जाएगी। नेगेटिविटी के साथ कटिंग लगाएंगे तो कटिंग जल्दी से सक्सेस नहीं होगी, क्योंकि हम ही कॉन्फिडेंस में नहीं रहेंगे। तो फ्रेंड्स इसकी कटिंग ज़रूर लगाएं या आप ये प्लांट जो है परचेज़ करके ज़रूर लाएं। बहुत ही अच्छा प्लांट है, बहुत ही हार्डी प्लांट है। इस तरीके से रूट्स बनती हैं। सॉइल जो है आप नॉर्मल सॉइल जैसी बनाएं, सैंड और सॉइल का मिक्स बनाएं, बहुत आसानी से प्लांट जो है चल जाएंगे। बारिश नहीं हो रही है तो आप इसमें एक बार वाटरिंग ज़रूर कर दें। सॉइल जो है एकदम से सूखी रहेगी तो प्लांट जो है ग्रोथ नहीं करेगा, शौक में आ जाएगा। तो इसलिए जो है इस तरीके से आप केयर करेंगे तो आपकी बारिश में भी जो है ये प्लांट बहुत अच्छे से चलेंगे। अगर आपने इसको वाटर में लगाया है, किसी भी आप कांच की बोतल में लेकर और पानी के डालकर और दो चार जो है इस टाइम डाल दें तो ये प्लांट लग जाएगा। वाटर जो है चेंज करते रहें सात सात दिन पर या पाँच पाँच दिन पर, तो कटिंग जो है बहुत आसानी से चल जाएगी। इसी तरीके से केयर करनी है, विशेष कोई ज़्यादा केयर नहीं है इनकी। कैसे भी पॉट में आप लगा सकते हैं, वेस्ट मटेरियल में भी लगा सकते हैं, बहुत आसानी से इसकी कटिंग चल जाती है। बहुत ही खूबसूरत प्लांट है, गार्डन में ग्रीनरी ऐड करता है। आप इंडोर रख सकते हैं, आउटडोर रख सकते हैं। इसी तरीके से केयर करनी है फ्रेंड्स। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, चैनल पर न्यू हो तो सब्सक्राइब कर देना। ये जो आप देख रहे हैं मेरे टोरेनिया के प्लांट हैं जो मैंने कटिंग से लगाए थे कुछ दिन पहले, और आप देख सकते हैं इनकी ब्लूमिंग। तो फिर मिलते हैं फ्रेंड्स किसी नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।